हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Tayari Karlo पे। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे mock test का पार्ट तीन। जैसा कि पिछली वीडियो में हमने एक और दो पार्ट देखे थे, अच्छा रिस्पांस था, आप लोगों ने अच्छा स्कोर किया था, तो उसी प्रकार आज हम mock test तीसरा लेकर आए हैं। इसके थ्रू आपकी तैयारी कैसी चल रही है यह आप अपना मूल्यांकन खुद से कर सकेंगे। तो पूरी वीडियो के साथ बनी रहिएगा। आज की जो वीडियो है वो बेस्ड है असर्शन, स्थापना और तर्क रीजन पर। तो इस तरह के ज़्यादातर परीक्षाओं में पांच सवाल पूछे जाते हैं, तो वह पांच सवालों के तौर पे हम आज ये प्रैक्टिस सेट देखेंगे। तो जो mock test है पूरे mock test के साथ बने रहिएगा। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन प्रेस कर लें और Tayari Karlo के साथ तैयारी करते रहें। अन्य वीडियोस के लिए आप चैनल के प्लेलिस्ट पे जा सकते हैं। तो पहला प्रश्न है स्थापना, असर्शन, ए से दर्शाया गया है। देशभक्ति, संस्कृति, राग, चरित्रों की उदात्तता, भाषिक गरिमा और लंबी कालावधि के विस्तृत कथानक के कारण जयशंकर प्रसाद का नाटक चंद्रगुप्त महाकाव्योचित और औदात्य से परिपूर्ण नाटक है। यह था स्थापना। अब है तर्क, रीजन are से दर्शाया गया है। साथ ही उसमें ब्रेख्त के महानाट्य एपिक थिएटर की संपूर्ण विशेषताएं भी मिलती हैं। तो अब नीचे कोड दिया है, उस कोड में से बताना है कौन सा ऑप्शन सही है। ऑप्शन पहला ए सही है, आर गलत है। ऑप्शन दूसरा ए गलत है, आर गलत है। ऑप्शन तीसरा ए गलत आर सही है, या फिर ऑप्शन चौथा ए सही है आर गलत है। तो सही उत्तर है ऑप्शन चौथा ए सही है आर गलत है। ए से तात्पर्य स्थापना सही है और रीजन तर्क गलत है। अगला प्रश्न है स्थापना दिया हुआ है, असर्शन ए से दर्शाया गया है। आधुनिकता कोई शाश्वत मूल्य नहीं, आधुनिकता कोई शाश्वत मूल्य नहीं, वह मूल्यों के परिवर्तन का पर्याय है। अब इसका तर्क दिया हुआ है रीजन are से, क्योंकि बदलाव की प्रक्रिया में, क्योंकि बदलाव की प्रक्रिया में हर युग आधुनिक होता है। कोड दिया है, कौन सा ऑप्शन सही है? पहला ए सही है आर गलत है। ऑप्शन दूसरा ए गलत है आर सही है। ऑप्शन तीसरा ए सही आर सही, या फिर ऑप्शन चौथा ए गलत आर गलत। तो सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा ए सही आर सही। ए सही मतलब स्थापना और तर्क दोनों सही हैं। अगला प्रश्न है स्थापना दिया हुआ है असर्शन ए से, अद्वैतवाद आत्मतत्व का विस्तार है। अद्वैतवाद आत्मतत्व का विस्तार है, इसका तर्क है रीजन are, क्योंकि वह जीव और जगत की पृथक सत्ता, जीव और जगत की पृथक सत्ता को स्वीकार करता है। कोड है ऑप्शन ए।
ए सही आर गलत है, ऑप्शन बी सॉरी ऑप्शन दूसरा ए गलत आर सही है, ऑप्शन तीसरा ए गलत आर गलत और ऑप्शन चौथा ए सही आर सही। तो सही उत्तर है ऑप्शन पहला ए सही है आर गलत है। यहाँ पे स्थापना सही है पर उसका जो तर्क है वह गलत है। अगला प्रश्न है, स्थापना असर्शन ए से स्वच्छंदतावाद, छायावाद और रहस्यवाद का पर्याय ही है। तर्क है रीजन are, क्योंकि यह द्विवेदी युगीन शास्त्रीयता द्विवेदी युगीन शास्त्रीयता की प्रतिक्रिया स्वरूप वैयक्तिक, काल्पनिक और निजी रहस्यानुभूति का प्रतिफलन है। तो कोड है ऑप्शन पहला ए सही आर गलत है, ऑप्शन दूसरा ए गलत आर सही है, ऑप्शन तीसरा ए सही आर सही या फिर ऑप्शन चौथा ए गलत आर गलत। तो सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा ए सही है आर सही है। तो मतलब यहाँ स्थापना और उसका तर्क दोनों सही हैं, ऑप्शन तीसरा। अगला प्रश्न है, स्थापना दिया हुआ है असर्शन ए से, मानव और प्रकृति के बीच समानता, पूर्व संपर्क, पूरकता या विरोध भाव में मिथक सृजन के सूत्र विद्यमान होता है। तर्क दिया हुआ है रीजन are, क्योंकि प्रकृति में अलौकिकता और दिव्य शक्ति है और मानव कल्पना तथा प्रकृति के मध्य सीधा और अनिवार्य संबंध है। कोड है ऑप्शन पहला ए सही आर गलत, ऑप्शन दूसरा ए गलत आर सही, ऑप्शन तीसरा ए गलत आर गलत या फिर ऑप्शन चौथा ए सही आर सही। तो यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन चौथा ए सही है और आर सही है। यहाँ पे स्थापना और तर्क दोनों सही हैं। अगला प्रश्न है, स्थापना असर्शन ए, भक्ति को सा परानुकृत्रीश्वरे कहा गया है, परानुरकित्रीश्वरे कहा गया है। तर्क है रीजन are, इसलिए भक्ति को साध्य स्वरूपा माना गया है। तो कोड है ऑप्शन पहला ए सही आर गलत, ऑप्शन दूसरा ए गलत आर सही, ऑप्शन तीसरा ए सही आर सही, या फिर ऑप्शन चौथा ए गलत आर गलत है। तो सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा ए सही और आर सही। स्थापना और तर्क यहाँ पे दोनों सही हैं। अगला प्रश्न है, स्थापना असर्शन ए, छायावाद शुद्ध लौकिक और सौंदर्य का काव्य है। तर्क रीजन are दिया हुआ है, इसीलिए उसमें इसीलिए उसमें राष्ट्रबोध और आध्यात्मिक चेतना ना के बराबर है। कोड है ऑप्शन पहला ए सही आर गलत, ऑप्शन दूसरा ए गलत आर सही, ऑप्शन तीसरा ए सही आर सही, या फिर ऑप्शन चौथा ए गलत आर गलत है। तो सही उत्तर है ऑप्शन चौथा, यहाँ पे ए गलत और आर दोनों गलत हैं, स्थापना और तर्क दोनों गलत हैं। अगला प्रश्न है, स्थापना असर्शन ए दिया हुआ है, श्रद्धा में कारण अंतर्निहित और आलंबन अज्ञात होता है। इसका तर्क रीजन दिया हुआ है, क्योंकि क्योंकि श्रद्धा में दृष्टि व्यक्ति के कर्मों दृष्टि व्यक्ति के कर्मों से होती हुई श्रद्धेय तक पहुंचती है। कोड है ऑप्शन पहला ए सही है आर गलत, ऑप्शन दूसरा ए गलत है आर गलत है, ऑप्शन तीसरा ए गलत आर सही है, या फिर ऑप्शन चौथा ए सही आर सही है। तो सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा ए गलत है आर सही है। यहाँ पे स्थापना गलत है बल्कि तर्क सही है। अगला प्रश्न है, स्थापना असर्शन ए दिया हुआ है, चेतना अनुभूति की सघनता और चिंतन की पराकाष्ठा है। इसका तर्क दिया हुआ है रीजन are, क्योंकि क्योंकि अनुभूति और चिंतन का संबंध शुद्ध हृदय के संवेदन से है। कोड है ऑप्शन पहला ए सही है आर सही है, ऑप्शन दूसरा ए सही है आर गलत है, ऑप्शन तीसरा ए गलत है आर सही है आर गलत है, या फिर ऑप्शन चौथा ए गलत है आर सही है। तो यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा ए सही है आर गलत है। स्थापना तो सही है पर उसका तर्क गलत है। अगला प्रश्न है, स्थापना असर्शन ए दिया हुआ है, कविता में चित्रित प्रेम निजी होता है। कविता में चित्रित प्रेम निजी होता है, इसका तर्क है रीजन are, क्योंकि प्रेम सामाजिक भाव नहीं है। कोड दिया हुआ है, कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन पहला ए सही है आर गलत है, ऑप्शन दूसरा ए सही आर सही, ऑप्शन तीसरा ए गलत आर गलत, या फिर ऑप्शन चौथा ए गलत आर सही। तो सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा ए गलत है आर गलत है। यहाँ पे स्थापना और तर्क दोनों गलत हैं। अगला प्रश्न है, स्थापना असर्शन ए दिया हुआ है, नाटक जड़ या रूढ़ नहीं है। नाटक जड़ या रूढ़ नहीं है, एक गतिशील पाठ है। इसका तर्क है रीजन are, क्योंकि यह लिखा कभी जाए, खेला वर्तमान में जाता है। तो यहाँ पे कोड है, कौन सा ऑप्शन सही है? पहला ए सही है आर सही है, ऑप्शन दूसरा ए गलत है आर गलत है, ऑप्शन तीसरा ए सही है आर गलत है, या फिर ऑप्शन चौथा ए गलत है आर सही है। तो यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन पहला ए सही आर सही है। अगला प्रश्न है, स्थापना असर्शन ए, वस्तु में सौंदर्य एक ऐसी शक्ति या ऐसा धर्म है जो दृष्टा को आंदोलित और हिल्लोलित कर सकता है, और दृष्टा में भी ऐसी शक्ति है, एक ऐसा संवेदन है जो द्रष्टव्य के सौंदर्य से चालित और हल्लोलित होने की योग्यता देता है। तर्क रीजन are दिया हुआ है, क्योंकि दृष्टा और द्रष्टव्य में एक ही समान धर्मा तत्व अंतर्निहित है। कोड है, कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन पहला ए सही आर सही, ऑप्शन दूसरा ए गलत आर गलत, ऑप्शन तीसरा ए गलत आर सही, या फिर ऑप्शन चौथा ए सही आर गलत। तो यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन पहला ए सही आर सही है। तो यहाँ पे दोनों स्थापना और तर्क दोनों सही है। अगला प्रश्न है, स्थापना असर्शन ए, यह दृष्टिकोण पूर्णतः स्थापित है कि एकांकी नाटक का लघु संस्करण है। तर्क दिया हुआ है रीजन are, क्योंकि पूर्णकालिक नाटक को काट छांट कर नाट्यकार अथवा नाटकीय संघर्ष का पूर्ण विकास प्रदर्शित नहीं किया किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता है। तो कोड है, कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन पहला ए सही है, आर गलत है। ऑप्शन दूसरा ए गलत है, आर सही है। ऑप्शन तीसरा ए सही आर सही है, या फिर ऑप्शन चौथा ए गलत आर गलत है। तो यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन चौथा ए गलत आर गलत, यहाँ पे दोनों गलत हैं। अगला प्रश्न है स्थापना असर्शन ए, किसी काव्य का श्रोता पाठक जिन विषयों को मन में रति, करुणा, क्रोध, उत्साह इत्यादि भावों तथा सौंदर्य, रहस्य, गंभीर आदि भावनाओं का अनुभव करता है, वे अकेले उसी के हृदय से संबंध रखने वाले होते हैं। इसका तर्क रीजन आर दिया हुआ है, क्योंकि उपर्युक्त सभी विषय और भाव मनुष्य मात्र की भावात्मक सत्ता पर प्रभाव डालने वाले होते हैं। कोड है, सही ऑप्शन चूज करना है। ऑप्शन पहला ए सही आर गलत है, ऑप्शन दूसरा ए गलत आर सही है, ऑप्शन तीसरा ए गलत आर गलत, या फिर ऑप्शन चौथा ए सही आर सही। तो सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा ए गलत आर सही है। तो यहाँ पे स्थापना सही और तर्क गलत है, स्थापना गलत और तर्क सही है। अगला प्रश्न है स्थापना असर्शन ए दिया हुआ है, वासना या संस्कार वंशानुक्रम से चली आती हुई दीर्घ भाव परंपरा का मनुष्य जाति की अंतः प्रकृति में निहित संचय नहीं है। रीजन तर्क आर दिया हुआ है। इसी कारण भारतीय आचार्यों की यह मान्यता पश्चिम की मनोविश्लेषणवादी सामूहिक अवचेतन की अवधारणा से पुष्ट है। कोड है, ऑप्शन दिया हुआ है पहला ए सही आर सही, ऑप्शन दूसरा ए सही आर गलत, ऑप्शन तीसरा ए गलत आर स, आर गलत, या फिर ऑप्शन चौथा ए गलत आर सही। तो यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा ए गलत आर गलत। स्थापना और तर्क दोनों गलत हैं। अगला प्रश्न है स्थापना असर्शन ए, अस्तित्ववाद। अस्तित्ववाद सामाजिक कल्याण और सह अस्तित्व का दर्शन है। तर्क रीजन आर दिया हुआ है, क्योंकि यह व्यक्ति की स्वतंत्रता और चयन की आज़ादी का पक्षधर है।
आज़ादी का पक्षधर है। कोड है ऑप्शन पहला ए सही आर गलत है, ऑप्शन दूसरा ए गलत आर सही है, ऑप्शन तीसरा ए सही आर सही, या फिर ऑप्शन चौथा ए गलत आर गलत है। तो यहाँ पे जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन दूसरा ए गलत आर सही है। यहाँ पे स्थापना गलत बल्कि तर्क सही है। अगला प्रश्न है स्थापना असर्शन ए, दलित साहित्य का वैचारिक आधार मार्क्सवाद है। तर्क दिया हुआ है रीजन are, क्योंकि इसमें वर्ग संघर्ष की हिमायत की गई है। कोड दिया हुआ है, ऑप्शन है पहला ए सही आर सही, ऑप्शन दूसरा ए गलत आर गलत, ऑप्शन तीसरा ए गलत आर सही, या फिर ऑप्शन चौथा ए सही आर गलत है। तो यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा ए गलत आर गलत। स्थापना और तर्क दोनों गलत हैं। अगला प्रश्न है स्थापना असर्शन ए, भूमंडलीकरण। भूमंडलीकरण विश्व की पूंजीवादी व्यवस्था है। तर्क रीजन are दिया हुआ है क्योंकि इसमें क्योंकि इसमें पूरा विश्व एक बाजार है और व्यक्ति और व्यक्ति उपभोक्ता। तो कोड दिया हुआ है, ऑप्शन है पहला ए गलत आर सही है, ऑप्शन दूसरा ए सही आर गलत है, ऑप्शन तीसरा ए सही आर सही, या फिर ऑप्शन चौथा ए गलत आर गलत है। तो यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा ए सही है आर सही है। स्थापना और तर्क दोनों सही हैं। अगला प्रश्न है स्थापना असर्शन ए, sahitya ka itihas वस्तुतः sahitya ka itihas वस्तुतः मनुष्य जीवन के अखंड प्रवाह का इतिहास है। तर्क रीजन दिया हुआ है आर, क्योंकि क्योंकि मनुष्य ही साहित्य का अंतिम लक्ष्य है। कोड है ऑप्शन पहला ए सही आर गलत है, ऑप्शन दूसरा ए सही आर सही है, ऑप्शन तीसरा ए गलत आर सही है, या फिर ऑप्शन चौथा ए गलत आर गलत है। तो यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा ए सही है आर सही है। यहाँ पे दोनों सही हैं। अगला प्रश्न है स्थापना असर्शन ए दिया हुआ है, जिस प्रकार जिस प्रकार हमारी आंखें जिस प्रकार हमारी आंखों के सामने आए हुए कुछ रूप व्यापर हमें रसात्मक भावों में मग्न करते हैं, उसी प्रकार भूतकाल में प्रत्यक्ष की हुई कुछ परोक्ष वस्तुओं का कुछ परोक्ष वस्तुओं का वास्तविक स्मरण भी कभी-कभी रसात्मक होता है। तर्क दिया हुआ है रीजन are, क्योंकि क्योंकि हमारी मनोवृत्ति, क्योंकि जो हमारी मनोवृत्ति है स्वार्थ या शरीर यात्रा के रूखे विधानों से हटकर कुछ भाव क्षेत्र में स्थिर हो जाती है। कोड दिया हुआ है ऑप्शन पहला ए सही है आर गलत है, ए सही आर सही है, ऑप्शन दूसरा ए सही आर गलत है, ऑप्शन तीसरा ए गलत आर सही है, या फिर ऑप्शन चौथा ए गलत आर गलत है। तो यहाँ पे मौजूद सही उत्तर है ऑप्शन पहला ए सही आर सही है। यहाँ पे स्थापना और तर्क दोनों सही हैं। तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो में हम ऐसे ही कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आएंगे, तो अपना सुझाव, अपने कमेंट्स आप ज़रूर से ज़रूर करें। तो अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद।